Hi friends, welcome back to my channel professional designer. आज मैं बनाऊँगी two three years baby frock baby frock stitching करना बताऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये टॉप का बैक पार्ट है। मैं इस पर स्टिचिंग करूँगी। स्टिचिंग करने के बाद मैं इसको सेंटर से कट करूँगी। कट करने के बाद मैं इसको बैक साइड में फोल्ड करूँगी।
फोल्ड करने के बाद देखिए ये कुछ इस तरह से आ जाएगा।
बैक साइड की स्ट्रिप को मैंने इस तरह से फोल्ड किया है। फोल्ड करने के बाद मैं इसको स्टिच कर दूँगी। साथ में मैंने इलास्टिक को भी स्टिच किया है और एक बटन को स्टिच कर लिया है ताकि इस बैक पार्ट हमारा रेडी हो सके और बैक पार्ट मेरा रेडी हो चुका है। ये टॉप का फ्रंट पार्ट है। मैंने इस पर लेस लगा देनी है। मैंने इस डिज़ाइन की लेस लगाई है। आप किसी भी तरह की लेस लगा सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। लेस मेरे पास थोड़ी सी एक्स्ट्रा थी तो मैंने सोचा क्यों ना एक छोटा सा फ्लावर्स बना दूँ। और ये दिखने में भी बहुत ही क्यूट और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। आप देख सकते हैं मैंने इसको स्टिच कर लिया है। अब मैं बैक पार्ट को फ्रंट पार्ट पर रखने के बाद मैं शोल्डर को जॉइन कर लूँगी। जॉइन मैंने कर लिया है। जॉइन करने के बाद मैं नेक पर पाइपिंग लगाऊँगी जिसको मैंने और एक कट करके रखा था। मैंने इस तरह से रख कर स्टिच कर लेना है और सेम तरीके से मैंने शोल्डर पर भी पाइपिंग लगा देनी है। ये भी मैंने और एक कट करके रखी थी। दोनों शोल्डर पर मैंने सेम तरीके से पाइपिंग को जॉइन कर लेना है। जॉइन मैं कर चुकी हूँ। जॉइन करने के बाद मैं इस पर छोटे छोटे कट लगाऊँगी। दोनों शोल्डर पर कट लगाने हैं और नेक पर भी मैंने कट लगाने हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। फ्रेंड्स, अगर आपके पास कम से कम भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है और आप उसको वेस्ट नहीं करना चाहते तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और देखिएगा कि उसमें कितनी ब्यूटीफुल ड्रेसेस रेडी की जाती हैं। और आप देखिएगा कि ये फ्रॉक भी मेरी बहुत ही ब्यूटीफुल बनकर रेडी होगी। नेक पाइपिंग को मैंने बैक साइड में फोल्ड करने के बाद स्टिच कर लेना है। सेम तरीके से मैंने शोल्डर को स्टिच किया है। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग आई है नेक में, शोल्डर में। अब मैं इसमें बॉटम पार्ट को ज्वाइन करूँगी। ज्वाइन करने के लिए मैंने इसमें प्लेट्स डाल लेनी है। प्लेट्स मैंने डाल ली हैं। अब मैंने बॉटम पार्ट को टॉप पार्ट पर इस तरह से रख कर स्टिच कर लेना है। फ्रंट बैक दोनों पार्ट को मैंने सेम तरीके से जॉइंट करना है।
जॉइंट मैं कर चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। ये छोटू सी बटरफ्लाई मैंने बनाई थी। अगर आप इस तरह की वीडियो भी देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और मैं अपने मेज़रमेंट के हिसाब से इसकी फ़िटिंग कर लेती हूँ। फिटिंग करने के बाद मैं बॉटम पार्ट को फोल्ड कर कर स्टिच करूँगी। बॉटम पार्ट को स्टिच मैंने कर लिया है। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साइड में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले।